जय हिंद। आज के क्लास में हम लोग बारहवीं कक्षा, बिहार बोर्ड के बारहवीं कक्षा के हिंदी सौ अंक के पदखंड के छप्पय टॉपिक पर चर्चा करेंगे और छप्पय जिसके लेखक नाभादास हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि छप्पय क्या है, छप्पय कहते किसे हैं। तो छप्पय का परिभाषा होता है छह छंदों का, छह छंदों का पद, मतलब वह पद जिसमें कितने छंद हो, छह छंद हो, तो छह छंदों के पद को छप्पय कहते हैं। छप्पय कौन लिखे हैं? नाभादास लिखे हैं। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं नाभादास का परिचय और फिर नाभादास के द्वारा जो लिखा गया पद है छप्पय, उस छप्पय के बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, विस्तार से क्या करेंगे, जानेंगे। तो ये जानते हैं नाभादास का परिचय कि नाभादास कौन थे, उनका जन्म कब हुआ था, उनकी प्रमुख कृतियां कौन-कौन हैं, उनकी प्रमुख रचना कौन-कौन है। तो नाभादास, प्रश्न है कि नाभादास का जन्म कब हुआ था? तो नाभादास का जन्म संभवतः 1570 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, नाभादास की मृत्यु कब हुई थी? उत्तर होगा 1600 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, नाभादास का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर होगा दक्षिण भारत में। अगला प्रश्न है, नाभादास के पिता के मृत्यु के बाद नाभादास अपनी माता के साथ कहाँ आ गए? पिता के मृत्यु के बाद नाभादास अपनी माता के साथ कहाँ आ गए? उत्तर होगा जयपुर। अगला प्रश्न है, नाभादास ने शिक्षा कैसे प्राप्त किया? नाभादास ने शिक्षा कैसे प्राप्त किया? उत्तर होगा स्वाध्याय एवं सत्संग के द्वारा, स्वाध्याय एवं सत्संग के द्वारा। अगला प्रश्न है, नाभादास की अभिरुचि किस क्षेत्र में थी? नाभादास की अभिरुचि किस क्षेत्र में थी? उत्तर होगा लोक भ्रमण, वैष्णव दर्शन और काव्य रचना में। अगला प्रश्न है, नाभादास के दीक्षा गुरु कौन थे? नाभादास के दीक्षा गुरु कौन थे? उत्तर होगा स्वामी अग्रदास। अगला प्रश्न है, नाभादास अस्थायी रूप से कहाँ निवास करते थे? नाभादास अस्थायी रूप से कहाँ निवास करते थे? उत्तर होगा वृंदावन में। अगला प्रश्न है, नाभादास की परिवार, पारिवारिक या सामाजिक पृष्ठभूमि कैसी थी? तो नाभादास दलित परिवार से बिलोंग करते थे, इनका जन्म एक दलित परिवार में हुआ था।
अगला प्रश्न है, नाभादास किस परंपरा के कवि थे? नाभादास किस परंपरा के कवि थे? उत्तर होगा शगुन परंपरा के। अगला प्रश्न है, नाभादास के आराध्य देव कौन थे? नाभादास के आराध्य देव कौन थे? उत्तर होगा राम। अगला प्रश्न, नाभादास किसके समकालीन थे? नाभादास किसके समकालीन थे? उत्तर होगा गोस्वामी तुलसीदास के। अगला प्रश्न है, भक्तमाल किस छंद में लिखा गया है? भक्तमाल किस छंद में लिखा गया है? उत्तर होगा छप्पय छंद में। नाभादास किस काल के कवि हैं? उत्तर होगा रीतिकाल। नाभादास किस काल के कवि हैं? उत्तर क्या होगा? रीतिकाल। अगला प्रश्न है, नाभादास ने छप्पय में किन किन कवियों के विशेषताओं का वर्णन किया है? तो जो पाठ हमें पढ़ना है उसमें कबीरदास और सूरदास के बारे में जानना है। अगला प्रश्न है, नाभादास पहले छप्पय में किनकी विशेषता का वर्णन किया है? नाभादास पहले छप्पय में किनकी विशेषता का वर्णन किया है? उत्तर होगा कबीरदास की। अगला प्रश्न है, नाभादास दूसरे छप्पय में किनकी विशेषता का वर्णन किया है? उत्तर होगा सूरदास की। अगला प्रश्न है, नाभादास के द्वारा रचित प्रमुख पुस्तक कौन कौन है? उत्तर होगा भक्तमाल और अष्टयाम। तो अगला प्रश्न है, अष्टयाम किस शैली में लिखा गया है? अष्टयाम किस शैली में लिखा गया है? उत्तर होगा दोहा चौपाई शैली में। अगला प्रश्न है, अष्टयाम किस भाषा में लिखा गया है? अष्टयाम किस भाषा में लिखा गया है? उत्तर होगा ब्रज भाषा में। अगला प्रश्न है, नाभादास किस भाषा के कवि थे? तो उत्तर होगा ब्रज भाषा के कवि थे। अगला प्रश्न है, भक्तमाल में कितने छप्पे हैं? भक्तमाल में कितने छप्पे हैं? उत्तर होगा 316। अगला प्रश्न है, भक्तमाल में कितने वैष्णव संतों का चरित्र वर्णन है? भक्तमाल में कितने वैष्णव संतों के चरित्र का वर्णन है? उत्तर होगा 200। अगला प्रश्न है, नाभादास भक्तमाल में भक्तों का परिचय किस शैली में दिया है? नाभादास भक्तमाल में भक्तों का परिचय किस शैली में दिया है? उत्तर होगा समास शैली में। अगला प्रश्न है, अर्थ स्पष्ट करें। नाभादास ने दो छप्पे लिखा है, दोनों के अर्थ के बारे में करता है। अर्थ स्पष्ट करें, जो दो पद हैं दोनों का अर्थ करेंगे। और पहले पद में नाभादास ने कबीर के विशेषता का वर्णन किया है। पहला वाक्य है, हर वाक्य का अलग अलग अर्थ हम लोग निकालेंगे, बाद में इसका निचोड़ हम लोग समझेंगे कि भगति विमुख जो धर्म सो, भगति विमुख जो धर्म सो सब अधर्म करी गाए।
नाभादास ने कबीर के बारे में चर्चा किया है, लिखा है कि कबीर ने भक्ति विमुख जो धर्म सो सब अधर्म करी गए। कबीरदास कहते हैं कबीर ने भक्ति विमुख तथा कथित धर्मों की आलोचना किया है और कहा है कि भक्ति विमुख व्यक्ति अधर्म के कार्य में संलिप्त होता है। भक्ति विमुख जो धर्म सो सर्व अधर्म करी गाय, अर्थात भक्ति विमुख व्यक्ति अधर्म के कार्य में संलिप्त रहता है। दूसरा वाक्य है, योग यज्ञ व्रत दान भजन बिनु तुच्छ दिखाए। योग यज्ञ व्रत दान भजन बिनु तुच्छ दिखाए, इसका अर्थ होगा इस लाइन का, कबीर ने कबीर ने योग व्रत भजन दान और यज्ञ के महत्व का बार बार प्रतिपादन करते हुए वास्तविक धर्म के अर्थ को बताया है और कहा है इसके बिना, मतलब योग यज्ञ व्रत भजन के बिना मनुष्य का जो जीवन है वह क्या है, व्यर्थ है। अगला लाइन है, हिंदू तुरक परमान रमैनी शबदी साखी। हिंदू तुरक परमान रमैनी शबदी साखी, अर्थात कबीर दास हिंदू और मुसलमान सबके प्रति आदर व्यक्त किया है। साखी शब्दी कबीर के द्वारा लिखा गया पुस्तक है, वही लिखते हैं कि कबीर ने हिंदू और मुसलमान सबके प्रति आदर व्यक्त किया है। पक्षपात नहीं बचन सबके, सबके सब ही के हित की भाषी। पक्षपात नहीं बचन सब ही के हित की भाषी, अर्थात कबीर ने कभी भी अपने वचन में पक्षपात नहीं किया है, हमेशा लोक मंगल की भावना से बात बोला है। अगला है, आरूढ़ दशा है जगत पे मुख देखी नहीं भनी। आरूढ़ दशा है जगत पे मुख देखी नहीं भनी, अर्थात इसका अर्थ होगा स्थिति कैसी भी हो लेकिन कबीर कभी भी मुंह देखी बात नहीं किए। कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षटदर्शनी, मतलब कबीर ने कभी भी, कबीर ने वर्णाश्रम व्यवस्था का पोषक षटदर्शन के अवगुण का भी उल्लेख किया है। ये था पहले छपाई का अर्थ। आइए जानते हैं दूसरे छपाई के अर्थ के बारे में जानते हैं। अर्थ स्पष्ट करें, लेकिन दूसरा छपाई है और दूसरा छपाई में सूरदास की विशेषता के बारे में चर्चा है। तो पहला वाक्य है दूसरे छपाई का, उक्ति चौज अनुप्रास वर्ण अस्थिति अति भारी। उक्ति चौज अनुप्रास वर्ण अस्थिति अति भारी, अर्थात सूर की कविता सुनकर कौन ऐसा कवि है जो उनसे सहमत नहीं होगा।
बचन प्रीत निर्वही अर्थ अद्भुत तुकधारी। बचन प्रीत निर्वही अर्थ अद्भुत तुकधारी अर्थात सूर की कविता में श्री कृष्ण की लीला का वर्णन है। उनके जन्म से लेकर स्वर्ग धाम तक की लीलाओं का मुक्त गुणगान किया है। उनकी कविता गुण माधुरी और रूप माधुरी से भरा पड़ा है। तीसरा वाक्य है दूसरे पद का, प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भाषी, अर्थात सूरदास की दृष्टि दिव्य थी। उन्होंने अपनी कविता में गोप गोपियों के संवाद में अद्भुत प्रेम दिखाया है, मतलब भगवान कृष्ण के लीलाओं का वर्णन किया है। जन्म कर्म गुण रूप सबही रचना प्रकाशी, मतलब सूरदास ने अपने कविता में कृष्ण के जन्म कर्म और लीलाओं का विस्तार से वर्णन किया है। अगला है लाइन, विमल बुद्धि हो तासुकी जो यह गुण श्रवणनी धरे। विमल बुद्धि हो तासुकी जो यह गुण श्रवणनी धरे, अर्थात सूरदास की कविता का अर्थ वही लगा सकता है जिनकी बुद्धि विशाल और निर्मल हो। सूर कवित सुनि कौन कवि जो नहीं सिर चालन करे। सूर कवित सुनि कौन कवि जो नहीं सिर चालन करे, अर्थात सूरदास की कविता को सुनकर कौन ऐसा कवि है जो नतमस्तक नहीं होगा, अर्थात उनके सामने सर नहीं झुकाएगा। अब आइए दोनों का सारांश जान ले। पहले पहले तो आ, हम लोगों ने लाइन बाय लाइन वाक्य बाय वाक्य अर्थ हमने जाना। प्रश्न अगर आपसे करता पहले छप्पे का सारांश लिखे, तो आप लिखेंगे पहले छप्पे में पहले ही बोल दिया हूं कि नाभादास ने कबीरदास की विशेषता का बताया है। तो जो व्यक्ति भक्ति विहीन होता है वह धर्म पर चलता है, वह अधर्म पर चलता है, सॉरी अधर्म पर चलता है। आज की स्थिति में यज्ञ भजन दान सभी मिथ्या है। कबीर की साखी शब्दी और रमैनी हिंदू और मुसलमान सबके लिए प्रमाण स्वरूप है। मानव को सदा दूसरे के हित में बोलना चाहिए, साथ ही ऐसी बोलनी चाहिए जो पक्षपात रहित हो। यह संसार विचित्र है जो प्रत्यक्ष देखकर भी उस पर विश्वास नहीं करता। यही कारण है कि कबीर ने वर्णाश्रम धर्म और षट दर्शन के महत्व को महत्व नहीं दिया है। नेक्स्ट है, अगला प्रश्न है, दूसरे छप्पे का सारांश लिखे। नाभादास ने जो दूसरा छप्पे लिखा है जिसमें सूरदास की विशेषताओं को जिक्र किया है, पहले भी हमने इसका अर्थ बताया, यहां सारांश जान ले। तो दूसरे छप्पे में नाभादास ने सूरदास की विशेषताओं का वर्णन किया है और लिखा है, सूरदास की कविता को सुनकर ऐसा कौन कवि है जो सहमत नहीं होगा, क्योंकि सूरदास के कविता में भगवान कृष्ण के बाल लीलाओं से स्वर्गधाम के यात्रा तक का वर्णन है।
सूरदास दिव्य दृष्टि, सूरदास दिव्य दृष्टि के हैं। उनके हृदय में हरि लीला का आभास होता है और वो हरि लीला का अपने जिह्वा के द्वारा लोगों के सामने प्रकाशित करते हैं। सूरदास की कविता का अर्थ वही लगा सकता है जिनकी बुद्धि निर्मल और विशाल हो। सूरदास की कविता को सुनकर यह कौन कवि है जो नतमस्तक नहीं होगा। अगला प्रश्न है, नाभादास ने छप्पय में कबीर के किन किन विशेषताओं का उल्लेख किया है, सूची बनाइए। नाभादास ने कबीरदास के किन किन विशेषताओं का वर्णन किया है? आप लिखेंगे, भक्ति विहीन व्यक्ति अधर्म पर चलता है, पहली विशेषता बताया है जो कबीर ने कहा है। दूसरा, भक्ति विहीन व्यक्ति को दान, भजन, यज्ञ तथा उसके हित की बात नहीं सुहाती, उसको हमेशा उसके हित की बात तुच्छ लगती है, खराब लगती है। तीसरा, कबीर के अनुसार मनुष्य को कभी भी हितकारी एवं पक्षपात पूर्ण भाषा नहीं बोलनी चाहिए। अगला, कबीर ने कभी भी हिंदू और मुसलमान में भेदभाव नहीं किया। अगला, स्थिति कितनी भी विचित्र क्यों ना हो, कबीर सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं किया, यानी किया ना ही मुख देखी बात बोला। अगला, कबीर वर्णाश्रम व्यवस्था तथा षड दर्शन के अवगुणों का भी उल्लेख किया है। अगला प्रश्न है, मुख देखी नाही भनी का क्या अर्थ है? मुख देखी नाही भनी का क्या अर्थ है? आप लिखेंगे, कबीर ने मुंह देखकर कुछ भी नहीं कहा, उन्होंने वही बोला जो उचित था। अर्थात कबीर पक्षपात, पक्षपातपूर्ण बात नहीं कहा, उन्होंने हमेशा निर्भीकता से सत्य बोला। अगला प्रश्न है, सूरदास के काव्य की, की किन किन विशेषताओं का उल्लेख नाभादास ने किया है? मतलब सूरदास की कविता में कौन कौन सी विशेषता देखने को मिलती है? तो उत्तर में लिखेंगे, सूरदास की कविता में चमत्कार, अनुप्रास के साथ साथ उनकी भाषागत विशेषताओं का उल्लेख है। दूसरी विशेषता है कि सूरदास की कविता में प्रेम तत्व की प्रधानता है। तीसरी विशेषता है कि सूरदास जन्म से अंधे हैं, लेकिन उनके पास दिव्य दृष्टि है और वो अपने दिव्य दृष्टि से ही हरि लीला का गुणगान करते हैं। अगली विशेषता है, सूरदास ने अपनी कविता में कृष्ण के जन्म, कर्म और रूप का वर्णन किया है। चौथी विशेषता है, सूरदास की कविता का अर्थ वही लगा सकता है जो निर्मल और विपुल बुद्धि का हो तथा जिसका मन पवित्र हो।
सुर, अगला प्रश्न है, सूर कवित सुनि कौन कवि जो नहीं सिर चालन करे, अर्थ स्पष्ट करे। सूर कवित सुनि कौन कवि जो नहीं सिर चालन करे, अर्थ स्पष्ट करे। आप लिखेंगे, नाभादास इस पंक्ति के माध्यम से सूरदास के विशेषताओं का वर्णन करते हुए लिखते हैं कि सूरदास की व्यक्तित्व इतना महान व चमत्कारी है कि कौन कवि उनके सामने अपना मस्तक नहीं झुकाएगा। सूरदास कविता के क्षेत्र में आदरणीय और क्या है, महान। अगला प्रश्न है, भगति विमुख जो धर्म सो सब अधर्म करी गाए, अर्थ स्पष्ट करे। भगति विमुख जो धर्म सो सब अधर्म करी गाए, अर्थ स्पष्ट करे। आप लिखेंगे, नाभादास ने इस पंक्ति के माध्यम से कबीर के बातों का उल्लेख किया है और लिखा है, कबीर कहते हैं जो व्यक्ति भक्ति और धर्म के विमुख रहता है वह अधर्म के मार्ग पर चलता है, वह कर्मकांड और धर्म के आडंबर में फंसा रहता है, पाखंड उस पर हावी रहता है, वह धार्मिक संकीर्णता में फंसकर हिंसा का मार्ग अपना लेता है। अगला प्रश्न है, पक्षपात नहीं बचन सबही के हित की भाषी, इस कथन के माध्यम से नाभादास ने कबीर के किन गुणों का परिचय दिया है? आप लिखेंगे, इस पंक्ति के माध्यम से नाभादास कबीर के मूल प्रवृत्ति को संकेत दिया है और कहा है, कबीर कभी भी किसी भी स्थिति में पक्षपातपूर्ण बात नहीं बोला, वह कभी सुनी सुनाई बातों में विश्वास नहीं किया, वह हमेशा आंखों देखी बात बोला। दूसरी ओर कबीर निर्भीक हैं, क्योंकि उस जिसमें कमी देखा उसे खड़ी खड़ी सुना दिया। जैसे मुसलमान धर्म की कमी पर उन्होंने लिखा है, कंकर पत्थर जोड़ी के मस्जिद लई चिनाए, ता चढ़ी मुल्ला बाग दे, क्या बहरा हुआ खुदाए। मतलब मुसलमान धर्म के पाखंड पर कमी पर लिखा कि कंकर पत्थर जोड़ी के मस्जिद लई चिनाए, ता चढ़ी मुल्ला बाग दे, क्या बहरा हुआ खुदाए। अर्थात कि कंकर पत्थर जोड़ के ऊंचे ऊंचे मस्जिद बनाते हैं और मौलवी साहब जो अजान पढ़ते हैं जोर जोर से, क्या मन में पढ़ेंगे तो अल्लाह को सुनाई नहीं देगा? क्योंकि ईश्वर तो सर्वव्यापी है, सर्वशक्तिमान है, हर मानव के हृदय में निवास करते हैं, तो फिर हल्ला करने की क्या जरूरत है। अगला, कबीर ने हिंदू धर्म के आडंबर का भी विरोध किया है। ऐसा नहीं कि केवल मुसलमान का विरोध किया, उन्होंने हिंदू धर्म के भी कुछ आडंबर है जो दिखावा उसका विरोध किया। क्या लिखा कि पाहन पूजे तो हरि मिले, तो मैं पूजू पहाड़, ताकि सो चाकी भला जो कूट खाए संसार। अर्थात यदि पत्थर को पूजने से भगवान मिलता है तो मैं पहाड़ को पूजूं, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो चाकी को पूजा जाए, जिससे अनाज को पीस कर कूट कर लोग भोजन करते हैं।
अगला प्रश्न है, नाभादास के द्वारा रचित कविता छप्पय में तुक का क्या महत्व है? नाभादास ने जो कविता लिखा है छप्पय, उसमें तुक का क्या महत्व है? तो छप्पय में तुक से तात्पर्य समान वर्ण अथवा समान ध्वनि से लिया गया है। छप्पय में जो तुक शब्द आया है, इस तुक का मतलब है समान वर्ण अथवा समान ध्वनि। अगला प्रश्न है, कबीर कानी राखी नहीं, कबीर कानी राखी नहीं से क्या तात्पर्य है? उत्तर होगा, छप्पय कविता में कानी राखी नहीं से तात्पर्य है मर्यादा और परंपरा। ने कबीर ने कभी भी मर्यादा और परंपरा का निर्वाह नहीं किया है। उन्होंने वर्णाश्रम व्यवस्था को नहीं माना, षडदर्शन को भी अस्वीकार कर दिया, जाति पाति का विरोध किया और लिखा है, तू कहता है कागद लेखी, तू कहता है कागद लेखी, कहता हूं आखिन देखी, या मैं कहता हूं आखिन देखी। मैंने कबीरदास कहते हैं, समाज के लोगों को कहते हैं कि तू वही बोलते हो जो कागज पर लिखा हुआ है, लेकिन मैं वह बोलता हूं जो आंख से देखता हूं। दोनों में अंतर है। कागज पर लिखा गया बात असत्य हो सकता है, गलत हो सकता है, लेकिन आंख से देखा हुआ बात कभी असत्य नहीं होता यदि देखने का तरीका, नजरिया ठीक हो। अगला प्रश्न है, कबीर ने भक्ति की को कितना महत्व दिया है? कबीर ने भक्ति को कितना महत्व दिया है? आप लिखेंगे, कबीर दास निर्गुण परंपरा के महान संत कवि हैं। वह भक्ति और प्रेम के पुजारी थे। कबीर ने भक्ति को सर्वोपरि माना है। कबीर कहते हैं, जो व्यक्ति भक्ति विमुख है उसका सारा धर्म अधर्म है। भक्ति विमुख व्यक्ति का कोई धार्मिक आचरण नहीं होता। संसार में भक्ति के अनेक साधन हैं, जैसे योग, व्रत, दान, भजन, लेकिन जो व्यक्ति इसे नहीं करता वह व्यर्थ है, क्योंकि ईश्वर प्राप्ति का साधन सुलभ है। ये रहा नाभादास के द्वारा रचित पद छप्पय का सारांश और छप्पय से जो महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं उस पर हमने विस्तार से चर्चा किया। तो आज के क्लास में इतना ही, धन्यवाद।